UP police vacancy 2023 versus general category candidates. अब ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी ऐसा हुआ है कि जनरल कैटेगरी वालों के लिए 18 से लेकर 22 साल तक है UP Police में वो एज ए कांस्टेबल बन सकते हैं 18 से लेकर 22 साल तक। फीमेल के लिए छूट दी है, वह 18 से लेकर 25 तक बन सकती हैं अगर जनरल कैटेगरी की हैं तो। और ओबीसी और एससी वाले को छूट मिल जाएगी, लगभग पाँच साल की इनके लिए छूट है, वो 27 तक एग्जाम दे सकते हैं। जानने वाला लड़का था, मुझसे बोला कि सर अब की बार तो हम अप्लाई करेंगे, UP Police में बहुत वैकेंसी आई है, साठ हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी आई है। तो मैंने एज क्या है, तो बोला एज है तेईस। तो बोला पिछली बार तो हम अंडर एज थे, अब की बार तो सही है। तो मैंने कहा उस बार तुम अंडर एज थे, अब की बार तुम आउट ऑफ एज हो गए हो, इसलिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो बोला ऐसा कैसे है, अप्लाई क्यों नहीं हो पाएगा, मैं तो अप्लाई करूंगा। तो मैंने कहा जब वो एप्लीकेशन ही एक्सेप्ट नहीं करेंगे तुम्हारा तो अप्लाई कहाँ से करोगे। तो ये चीज़ हुई है, इसी वजह से बोल रहा हूँ कि UP Police vacancy 2023 versus general category candidates. अब देखिए यहाँ पर हुआ क्या है कि जब इससे पहले वैकेंसी आई थी जनरल कैटेगरी वाले उस समय अंडर एज थे, मान लीजिए कि सत्रह साल, कोई साढ़े सत्रह साल, कोई एक महीना कम, कोई पंद्रह दिन कम, कोई दस दिन कम, कोई दो दिन कम, तो इसलिए अप्लाई नहीं कर पाए। अब उनके लिए मौका मिला है, अब वो हो गए हैं कोई मान लीजिए बाईस साल दो महीना, बाईस साल एक महीना, बाईस साल पाँच महीना, तेईस साल साढ़े तेईस साल के हो गए हैं, तो अब भी वो अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ये है ना कि अवसर की समानता हमारा अधिकार है, तो वहां पर बताइए आप कि एक बार भी मौका नहीं मिल रहा है उन लोगों के लिए कि वो उस एग्जाम में बैठ पाए। अब इसी को लेकर जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके मन में निराशा है। और सुनने में आया है कि लखनऊ वगैरह जैसे शहरों में जो जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं वो धरना प्रदर्शन भी कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं और जगह जगह पर पुतला भी फूंक रहे हैं कि ऐसा क्यों कि एक बार भी हमारे लिए अवसर की समानता नहीं दी गई है। अब देखिए कुछ तार्किक बात कर लेते हैं कि सबसे पहले तो आप ये समझिए कि ऐसा किया क्यों जाता है। कि देखिए आप वो ये मान के चलिए कि किसी भी वैकेंसी में 18 से लेकर मान लीजिए 22 साल है, सही, जनरल कैटेगरी वालों के लिए। वहीं ओबीसी वालों के लिए देखने को मिलता है तीन वर्ष की छूट दे दी जाती है कभी-कभी, और एससी और एसटी वालों के लिए पाँच वर्ष की, और जबकि ओबीसी और एससी एसटी अभी UP Police में दोनों के लिए पाँच वर्ष की ही छूट दी जा रही है, मतलब वो 18 से लेकर 27 साल तक अप्लाई कर पाएंगे।
जनरल कैटेगरी वाले नहीं कर पाएंगे। तो ऐसा क्यों किया जाता है? सवाल तो आना चाहिए कि भाई आप भी यूपी के निवासी हैं, हम भी यूपी के निवासी हैं, हमें भी उतना ही अधिकार है जितना आपको है कि आपके अगर एज 27 साल है आप फिर भी UP Police में कांस्टेबल बन सकते हैं, तो हमें क्यों रोक दिया जाता है? और ये केवल UP Police में ही नहीं, आप यूपीएससी को ले लो, आप आईएएस आईपीएस को ले लो, जहां एक जनरल कैटेगरी वाला 21 साल से लेकर 32 साल तक आईएएस या आईपीएस बन सकता है, वहीं ओबीसी वाला 21 से लेकर 35 तक बन रहा है, एसटी एससी वाले आपके 37 साल तक बन रहे हैं, तो वहां पर भी उनके साथ एक तरीके से रोक दिया जाता है। अब ये रोका क्यों जाता है, सबसे पहले इसको समझ लीजिए, उसके बाद हम फिर बात करेंगे कि आखिर अगर ये लोग ना रोके तो क्या करें। देखिए, आपने सुना होगा कि आरक्षण, एक तो आरक्षण क्या होता है कि मान लीजिए 100 वैकेंसी है तो हमने कह दिया कि इसमें से हम 10 तो ओबीसी वाले लेंगे ही लेंगे, एक उदाहरण के लिए समझा रहा हूं मैं। तो एक टाइप का आरक्षण का नियम ये हो गया कि 100 में से 10 ओबीसी वाले हम लेंगे ही लेंगे, 90 में बात होगी एससी एसटी और जनरल कैटेगरी वालों की। तो एक तो ये आरक्षण हो गया। दूसरा तरीका क्या हो गया कि बोल दो कि जनरल कैटेगरी वाले हैं इनके लिए 55% मार्क्स आने चाहिए ग्रेजुएशन में, कोई भी वैकेंसी मान लेते हैं, और ओबीसी वाले हैं उनके लिए 50% और एसटी एससी वाले हैं उनके लिए 45%। तो यहाँ पर सीटों में आरक्षण नहीं दिया गया है, ना पोस्ट में दिया गया है, यहाँ पर उसके लिए जो योग्यता है उसमें आरक्षण दिया गया है। आरक्षण कहने का मतलब ये है कि उसमें छूट दे दी गई है, और जनरल कैटेगरी वाले तभी लिए जाएंगे जब 55% उनके मार्क्स होंगे। तो जबरदस्ती संख्या कम करना, ये जबरदस्ती छटनी करना, ये भी एक प्रकार का आरक्षण का ही नियम कहलाता है। अब ऐसे करके भी रोक दिया जाता है। दूसरी हम एक तार्किक बात करते हैं कि मान लीजिए आप ये मानते हैं कि देखिए जो कांस्टेबल बनेगा UP Police में, पहली बात तो जब एक कैंडिडेट 32 साल तक आईपीएस बन के पुलिस सेवा में जा सकता है तो फिर एज ए कांस्टेबल क्या दिक्कत है? अगर मान लीजिए आप उसे 32 साल तक भी ले लेते हैं तो दिक्कत क्या है, सबके लिए लीजिए। आरक्षण देना है, आप सीटों को रिजर्व कर दो, उसके अलावा आपको, आ, फीस में छूट देनी है, फीस में छूट दे दो, बहुत आरक्षण हुआ है। लेकिन एज के मैटर में भी, परसेंटेज के मैटर में भी, मार्क्स के मैटर में भी आप इस टाइप का ना करें। देखो शॉर्ट लिस्ट वाली वो चीज़ अलग होती है, लेकिन अप्लाई करने से पहले मार्क्स डिसाइड कर देना इतने परसेंटेज होनी चाहिए, तो ये चीज़ ये छटनी कहलाती है कि उनको एक और तरीके से रोकना कि जनरल कैटेगरी की वालों की जो भीड़ है उसको कम करना, और जबकि एससी वाले हैं उनके लिए सबके लिए अलाउ कर देना उससे ज़्यादा, और उसके अलावा फिर उनके लिए जो सीटें हैं कि हम 10 सीटें पे लेंगे ही लेंगे तो उनमें तो ले लो ले लो, बाकी बचे उनमें भी जाने दो। अगर जब ओबीसी वाला 27 साल पर कांस्टेबल बन के अच्छी सेवा कर सकता है तो फिर जनरल वाला भी कर लेगा, क्योंकि इंसान तो दोनों हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन ये किया क्यों जाता है मैं उस वजह से बता दिया हूँ कि ये केवल आरक्षण की वजह से किया जाता है कि जनरल कैटेगरी वालों के लिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके रोक लो, इनकी भीड़ कम करो। तो इसलिए जैसे समझे नहीं, अगर 100 जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, उनमें से 50 आप ऐसे निकाल दिए कि तुम्हारे मार्क्स नहीं है या तुम्हारी एज नहीं है, बचे 50, तो 50 में से ही तो कंपटीशन होगी। और वैसे जनरल कैटेगरी 100 हैं तो वो 100 आएंगे। हो सकता है कि जो आप 50 निकाले हो उसमें ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बुद्धिमान बच्चे हों, बहुत ज़्यादा नॉलेज रखने वाले बच्चे हों, तो उनको आप मार्क्स के बेस पर आधे तो ऐसे निकाल देते हैं। तो इसलिए इनको रोका जाता है, जानबूझ के प्लानिंग की जाती है कि जनरल कैटेगरी वालों की भीड़ ना बढ़ पाए और उनको पहले ही कुछ पैरामाप से निकाल दिया जाए। तो ये सारी चीज़ें चलती हैं। इसी के आधार पर ऐसा हो रहा है कि जनरल कैटेगरी वाला केवल 18 से 22 साल तक ही पुलिस सेवा देने के लायक है। तो इसी वजह से ये अब की बार भी हुआ है। और ये केवल इस एग्जाम में नहीं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम हैं, बहुत सारी ऐसी वैकेंसियां हैं, सब में ही ऐसा होता है कि उनको छूट है तो छूट है, जिनको छूट नहीं है वो केवल इतने साल से इतने साल तक ही दे पाएंगे।